अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं टेंथ क्लास के रौशनी बुक का चैप्टर नंबर वन। जी बिल्कुल, जिसका आप लोग को बेसब्री से इंतज़ार था वो आज से आप लोग का फाइनली स्टार्ट हो गया, यानी कि रौशनी बुक स्टार्ट हो गया। मैं तो सोच रही थी रौशनी बुक कुछ दिनों के बाद स्टार्ट करूं, लेकिन आप लोग इतना ज़्यादा कमेंट किए कि मुझसे इग्नोर नहीं किया जा रहा था, तो फाइनली आज से स्टार्ट हो गया। चारों तरफ वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोगों को मालूम चल जाए कि टेंथ क्लास का रौशनी बुक जो है ना आज से आप लोग का एकदम शुरुआत कर दी हूँ मैं, ठीक। और जिस तरह आप लोग दरख्शां का बुक पढ़ें, टोटल में आप लोग को देखिए दरख्शां और रोशनी के बुक में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है वो है दरख्शां का बुक, जो कि मैं आप लोगों को दरख्शां का बुक ऑलरेडी कंप्लीट करा चुकी हूँ। ऑल चैप्टर वन बाई वन करके दरख्शां का बुक कंप्लीट करा चुकी हूँ। तो आप लोग उसको जिस तरह कंप्लीट किए उसी तरह आप लोग अब रोशनी का बुक भी कंप्लीट कीजिएगा, लेकिन ज़्यादा फोकस आप लोग दरख्शां के बुक पर रखिएगा। दरख्शां का बुक का ऑल चैप्टर का कंटेंट आप लोग को याद रखना ज़रूरी है, क्योंकि ज़्यादातर एटी परसेंट क्वेश्चन आप लोग का दरख्शां के बुक से ही पूछता है, ठीक। तो वो हो गई बात। और जो लोग दरख्शां का बुक पढ़ लिए वो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हाँ हम लोग पढ़ लिए हैं दरख्शां का बुक और आज से स्टार्ट हो रहा है रोशनी का बुक, ठीक। तो सारा पहले मैं आप लोगों को कंटेंट समझा दूँ रोशनी के बुक का। देखिए रोशनी के बुक में टोटल ट्वेल्व यानी कि बारह चैप्टर हैं। बारह चैप्टर में से एक चैप्टर जो है ना वो मकाला है। मकाला कहते हैं निबंध को ऐसे। तो एक चैप्टर आप लोगों का निबंध है यानी कि मकाला है, और छः चैप्टर जो है ना वो आप लोगों का अफसाना यानी कि कहानी है। तो छः और एक निबंध, सात चैप्टर हो गया, और बचा पाँच चैप्टर। तो पाँच चैप्टर जो है ना वो नज़्म यानी कि कविता है, ठीक है। तो सात और पाँच कितना हो गया, बारह। टोटल ट्वेल्व चैप्टर है। एक निबंध और छः अफसाना और सात नज़्म, टोटल मिलाकर ट्वेल्व यानी कि बारह चैप्टर हो रहा है। तो जो आप लोगों का फर्स्ट चैप्टर है जो कि एक मकाला यानी कि निबंध है, वो निबंध किस पर लिखा गया है, Hindustani adab पर लिखा गया है। और इसीलिए फर्स्ट चैप्टर का क्या नाम रख दिया गया है, Hindustani adab का तसव्वुर। तसव्वुर का मतलब होता है इमेजिनेशन यानी कि कल्पना, यानी कि इस चैप्टर में Hindustani adab के बारे में बताया गया है, कल्पना की गई है। हिंदुस्तान में अलग अलग जाति, अलग अलग धर्म के लोग रहते हैं जो कि अलग अलग भाषा बोलते हैं। अब ज़रूरी नहीं ना है कि हम लोग का जो भारत देश है उसमें एक ही जाति, एक ही धर्म, एक ही कैटेगरी का लोग रहता है। नहीं, हम लोग का भारत देश जो है वो धर्मनिरपेक्ष है, जिसमें अलग अलग तरह के लोग, अलग अलग धर्म को मानने वाले लोग रहते हैं, ठीक है, अलग अलग भाषा बोलते हैं और उन भाषा की अपनी एक adab होती है, ठीक है। अब देखिए adab को मैं एक लाइन में डिफाइन करने की कोशिश करूं, परिभाषित करने की कोशिश करूं तो ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि adab का मतलब क्या होता है, adab हम लोग को क्या सिखाता है, हमेशा नेकी करना, अच्छाई करना, लोगों की भलाई करना, सभी लोगों के साथ अच्छे से पेश आना, ठीक है, हर वो काम, हर वो एक्टिविटी जिससे लोग मोटिवेट हो, आपसे प्रेरित हो और आपकी तारीफ़ करें। आप कुछ ऐसे बातें ना कर दे, कुछ ऐसी एक्टिविटी ना कह दे जिससे लोग दुख, लोगों को दुख पहुँचे और वो नाराज़ हो जाए। हमेशा आपके अंदर गुड मैनर्स होनी चाहिए, हमेशा आप नेकी के रास्ते पर चले और लोगों की भलाई करें, लोगों के साथ अच्छे से पेश आएँ, तो उसी को क्या कहते हैं, adab कहते हैं। और वही इस चैप्टर में बताया गया है कि हमारा जो हिंदुस्तान भारत देश है इसमें अलग अलग भाषा बोलने वाले लोग रहते हैं और हर भाषा की अपनी एक adab होती है, जैसे कि हिंदी adab अलग, उर्दू adab अलग, गुजराती adab अलग, मलयालम adab, adab अलग, कन्नड़ अदब अलग, मतलब हर भाषा की अपनी एक अदब होती है और हर अदब आप लोगों को एक ही चीज़ सिखाता है, पता है क्या? नेकी के रास्ते पर चलना। कोई भी अदब आप लोगों को ये इजाज़त कभी नहीं देगा कि आप गलत ट्रैक पकड़े और कोई गलत काम करें। हर अदब आप लोगों को हमेशा सच्चाई और नेकी के रास्ते पर रखने की कोशिश करता है। भाषा को उर्दू में ज़बान कहते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। तो भारत में ढेर सारी ज़ुबान यानी कि ढेर सारी भाषाएँ बोली जाती हैं जिनको मतलब गिनती नहीं की जा सकती है। लेकिन आप लोग के चैप्टर में बताया गया है कि आईन हिंद यानी कि भारतीय संविधान में जो भाषा दर्ज है, यानी कि जिन भाषा को मान्यता प्राप्त है वो बाईस भाषा है। यानी कि भारतीय संविधान में बाईस भाषा को लिखा गया है कि बाईस भाषा जो है मेन मेन है और जिनको मान्यता प्राप्त है। तो देखिए आप लोग के बुक में उन बाईस भाषा का नाम भी दे दिया गया है, बाईस का बाईस मैं लिख दी हूँ। देखिए लिखी हूँ आईन हिंद में दर्ज हिंदुस्तानी ज़ुबानें, यानी कि भारतीय संविधान में जो हिंदुस्तानी ज़ुबानें यानी कि भारतीय जो भाषा है वो दर्ज है वो ये है। तो देखिए कौन कौन सा है भारतीय संविधान में, हिंदी, उर्दू, आसामी, उड़िया, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, गुजराती, डोगरी, तमिल, तेलुगु, नेपाली, पंजाबी, बंगला, बोरद, मणिपुरी, मराठी, मलयालम, मैथिली, संथाली, संस्कृत, सिंधी, ठीक है। इतने सारे जो है ना आईन हिंद में यानी कि भारतीय संविधान में इतनी सारी भाषाएँ जो है ना दर्ज हैं, ठीक है, लिखा गया है। और जो है वगैरह वगैरह पता है किस लिए लिखी हुई, यानी कि इत्यादि, यानी कि इन सभी को छोड़कर जो है ना और भी ढेर सारी भाषाएं बोली जाती है, मतलब जिनकी गिनती नहीं की जाती, इसलिए मैं वगैरह लिखी हूँ, यानी कि इत्यादि ढेर सारे भाषाएं बोली जाती है, लेकिन मेनली बाईस ठो भाषा जो है ना भारतीय संविधान में दर्ज है, ठीक है। तो ये है। तो अब आप लोग को इस चैप्टर में हर भाषा के अदब के बारे में बताया गया है। हिंदी भाषा बोली जाती है तो हिंदी अदब के बारे में बताया गया है, उर्दू अदब, आसामी अदब, उड़िया अदब, ठीक है, हर भाषा के अदब के बारे में बताया गया है। और ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा लंबा है, आप लोग खुद किताब खोल कर देखिएगा बुक, उसमें मतलब ये फर्स्ट चैप्टर जो है ना वो सोलह पेज में है, सोलह पेज, सिक्सटीन, तो इतना लंबा चैप्टर है। इतने लंबे चैप्टर को पढ़ने के बजाय क्यों ना हम लोग वो सारे टॉपिक पढ़ लेते हैं जिस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आप लोग को एग्जाम में देखने को मिलता है, आप लोग को एग्जाम में पूछे जाते हैं, हम वो सारे टॉपिक पढ़ लेते हैं। पूरा चैप्टर पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, हम लोग का काम भी निकल जाएगा। क्योंकि हम लोग को रिजल्ट लेने से लेने से मतलब है ना। आप लोग इस चैनल के साथ जुड़कर पढ़ाई किस लिए कर रहे हैं? सिर्फ एक उद्देश्य से कि आप लोग का रिजल्ट दी बेस्ट आए। तो हमारा भी उद्देश्य यही है कि आप लोग का रिजल्ट दी बेस्ट आए। तो इसीलिए हमारी जिम्मेदारी ये बनती है कि मैं आप लोग को वो सारी चीज़ें पढ़ा दूँ जिससे रिलेटेड आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चैप्टर से मैं आप लोग को जो जो टॉपिक पढ़ा दूंगी हर एक चीज़ बता दूंगी, और उसके बाद से चैप्टर वन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछेगा ना तो आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे, ठीक। तो देखिए मेनली जो हम लोग को पढ़ना है हिंदी, उर्दू, हिंदी अदब, उर्दू अदब और आ, पंजाबी अदब, तीन अदब के बारे में मेनली पढ़ना है। और उसके बाद से बाकी सभी अदब के बारे में थोड़ा थोड़ा समझ लेंगे, थोड़ा थोड़ा जान लेंगे, और बस इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछा जाएगा, ज़्यादा पूछा भी नहीं जाता है चैप्टर वन से, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग समझते हैं उर्दू अदब के बारे में, ठीक। तो देखिए उर्दू भाषा जो उर्दू लैंग्वेज है वो खड़ी बोली से निकली है। उर्दू का मतलब होता है लश्कर, लेकिन एक पंडित थे, पंडित जी थे जिनका नाम था पंडित दत्तात्रेय कैफ़ी, याद रखिएगा। पंडित दत्तात्रेय कैफ़ी जी जो है ना ये बताएं कि ये जो उर्दू शब्द है, उर्दू वर्ड, ये संस्कृत भाषा का एक लफ्ज़ है, यानी कि संस्कृत भाषा का एक वर्ड है। पंडित दत्तात्रेय कैफ़ी जी क्या बताए कि ये जो उर्दू वर्ड है ये संस्कृत भाषा का एक वर्ड है। उर्दू में जो ये उर है, उर को संस्कृत में बोलते हैं सीना या फिर दिल, और दू का मतलब होता है संस्कृत में दो, यानी कि उर्दू जो है वो दो दिलों की ज़ुबान है। और यहाँ पर दो दिल पता है किसको बोला जा रहा है? एक बोला जा रहा है हिंदू धर्म के लोगों को और एक बोला जा रहा है मुस्लिम धर्म के लोगों को, यानी कि चाहे वो हिंदू धर्म के लोग हो चाहे वो मुस्लिम धर्म के लोग हो, दोनों लोग जो है ना उर्दू ज़ुबान बोलते हैं। और इसलिए उर्दू ज़ुबान को दो दिलों की ज़ुबान कहा गया है, क्योंकि दोनों लोग बोलते हैं, चाहे वो हिंदू धर्म के लोग हो चाहे सभी लोग जो है ना उर्दू ज़ुबान बोलते हैं। और ये आप लोग खुद भी मिलाए होंगे, ज़्यादातर उर्दू लैंग्वेज का ही यूज़ होता है। हम लोग जो हिंदी बोलते हैं इसमें सेवेंटी फाइव परसेंट उर्दू ही होता है, उर्दू ज़ुबान हम लोग बोलते हैं। आप कोई भी फिल्म देख लीजिए, कोई भी सॉन्ग, कोई भी गाना सुन लीजिए, उसमें ज़्यादातर जो है ना उर्दू लैंग्वेज का यूज़ किया जाता है। एग्जाम्पल देकर मैं आप लोग को समझाती हूँ। एक जुबिन नौटियाल का सॉन्ग था, गाना था, दिल गलती कर बैठा है, गलती कर बैठा है दिल, आप लोग सुने भी होंगे, नया नया आया है, ज़्यादा दिन नहीं हुआ आए हुए, ठीक है। तो ये जो सॉन्ग है, इस सॉन्ग में दिल जो है वो उर्दू ज़ुबान है, उर्दू लैंग्वेज की एक शब्द है। तो दिल को हिंदी में कहते हैं हृदय, तो दिल को हटाकर अगर हृदय लगा दिया जाए, और गलती करना भी उर्दू लैंग्वेज है, तो गलती करना हटाकर वहाँ पर त्रुटि करना लगा दिया जाए तो ये सॉन्ग कैसा रहेगा? हृदय त्रुटि कर बैठा है, त्रुटि कर बैठा है हृदय, तो मतलब ये उतना थोड़ा और लगेगा ये। अब इसका मतलब ये नहीं कि मैं उर्दू की तारीफ़ कर रही हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, मेरे अंदर ऐसी भावना नहीं होती है। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ, मैं उर्दू की कोई तारीफ़ नहीं कर रही हूँ, मतलब ये बताने की कोशिश कर रही हूँ। मेरा उद्देश्य ये है बताना कि लगभग सभी जगह जो है ना उर्दू लैंग्वेज का यूज़ होता है, चाहे वो हिंदू धर्म के लोग हो चाहे वो मुस्लिम धर्म के, सभी लोग जो है ना ज़्यादातर हिंदी में उर्दू लैंग्वेज का यूज़ करते हैं, seventy five percent Urdu language use. सोचिए ना, तारीख़, तारीख़ सभी लोग पूछते हैं आज कितना तारीख़ है, तो आज ये नौ तारीख है, आज दस तारीख है, कल कितना तारीख था, तो सभी लोग बोलते हैं कि कल ग्यारह तारीख था, मतलब इस तरह एज एग्जांपल बोल रही हूँ। तो ये तारीख जो है ना, ये भी उर्दू ज़ुबान का ही एक शब्द है, तारीख उर्दू ज़ुबान है। तारीख को हिंदी में कहते हैं दिनांक। तो कोई मतलब किसी से आप लोग इस तरह से पूछते हुए सुने हैं कि आज कौन सा दिनांक है? सभी लोग पूछते हैं कि आज डेट कितना है, नहीं तो आज तारीख कितना है, या तो हिंदी में उर्दू में पूछेंगे नहीं तो इंग्लिश में पूछते हैं, दिनांक कोई नहीं पूछता है। या फिर कोई दोस्त हो गया, दोस्त भी क्या है, उर्दू लैंग्वेज ही है, दोस्त को हिंदी में कहते हैं मित्र, ठीक है। तो ये मेरे दोस्त है, मेरा दोस्त ये बोला था, मेरे दोस्त ये बोली थी, मतलब इस तरह होता है। ज़्यादातर मतलब ज़्यादातर लोग दोस्त का यूज़ करते हैं, मित्र बहुत कम लोग यूज़ करते हैं, तो वही बात है। तो पंडित दत्तात्रेय कैफ़ी इन्होंने भी कहा है कि उर्दू जो है दो दिलों की ज़ुबान है, सभी लोग जो है उर्दू बोलते हैं। और देखिए यहाँ पर मैं लिख दी हूँ, उर्दू का पहला शायर जो है अमीर खुसरो थे, ये याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है। उर्दू शायर का पहला दबिस्तान यानी कि पहला स्कूल, उर्दू शायरी की जो है ना पहली स्कूल यानी कि पहला दबिस्तान जो है वो दक्कन में स्थापित किया गया था, दक्कन को मानिएगा, तो ऑप्शन में दिया रहेगा दक्कन, तो इसको टिक कर दीजिएगा। उर्दू का नस्र का आगाज़ यानी कि उर्दू में कहानी, निबंध, दास्तान वगैरह लिखने की जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी ग्यारहवीं सदी में, ग्यारहवीं सदी में, यानी कि एक सदी या फिर एक शताब्दी, सदी या शताब्दी एक ही होता है। एक शताब्दी किसे कहते हैं? एक से लेकर सौ साल के बीच के समय को एक सदी या फिर एक शताब्दी कहते हैं। सौ से लेकर दो सौ साल के बीच के समय को दो सदी या फिर दूसरी शताब्दी कहते हैं। उसी तरह एक हज़ार से लेकर ग्यारह सौ साल के बीच के समय को ग्यारहवीं सदी कहते हैं। तो उर्दू नसर की यानी कि कहानी, उर्दू में कहानी निबंध लिखने की शुरुआत ग्यारहवीं सदी में हुई थी। और उर्दू नसर की पहली किताब जो है ना, उर्दू में कहानी निबंध वगैरह की पहली किताब का नाम है मेराजुल आशिकीन, याद रखिएगा मेराजुल आशिकीन, जो कि शाह मोहम्मद हसीनी ने लिखा था, ठीक। तो ये उर्दू अदब के बारे में कुछ डिटेल्स हो गया, ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है, बस उर्दू अदब के महत्व के बारे में बताया गया है। और उसके बाद से आता है हिंदी अदब। तो हिंदी अदब देखिए, हिंदी और उर्दू जो है ना एक दूसरे को सगी बहन कहा जाता है। हिंदू और हिंदी और उर्दू को क्या बोला जाता है, सगी बहन, क्योंकि दोनों एक साथ बोला जाता है। हिंदी में उर्दू भी मिक्स हो जाता है और उर्दू में हिंदी भी मिक्स हो जाता है। ऐसा मैं नहीं बोल रही कि सिर्फ हिंदी में उर्दू मिक्स होगा, उर्दू में हिंदी भी मिक्स हो सकता है, है ना। तो वही बात है। तो हिंदी अदब ये भी जो है ना खड़ी बोली से निकला हुआ है, उर्दू अदब भी जो है ना खड़ी बोली से निकली है, हिंदी अदब भी जो है ये खड़ी बोली से निकली हुई है। और कौम की ज़ुबान है, यानी कि हिंदी जो है ना पूरे हिंदुस्तान कौम में बोला जाता है, ठीक है। और उसके बाद से उर्दू और हिंदी दो सगी बहनें हैं, ये तो मैं आप लोग को बता ही दी। अब आगे बढ़िए, लफ्ज़ जो हिंदी है ये फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है। ये जो हिंदी शब्द है, लफ्ज़, ये वर्ड, ये फ़ारसी ज़ुबान का वर्ड है, याद रखिएगा। ईरान के लोग जो है ना वो दरियाए सिंध को, आसपास के इलाके को हिंद और यहाँ के रहने वाले लोगों को हिंदी कहते थे। देखिए ईरान के जितने भी लोग हैं वो फ़ारसी बोला करते हैं, ठीक है, और फ़ारसी में सौ को ह बोला जाता है। जितने भी ईरान के लोग थे वो सौ को ह बोलते थे, सौ का प्रोनाउंस ह करते थे, ठीक है। तो इसीलिए जब ईरान के लोग हिंदुस्तान में आए तो दरियाए सिंध था, यानी कि सिंध नदी थी, ठीक है। तो सिंध नदी के आसपास के इलाके को ये लोग, ईरान के लोग सिंध बोलने के बजाय हिंद बोलते थे, क्योंकि सौ को ये हा प्रोनाउंस करते थे। तो सिंध बोलने के बजाय ईरान के लोग क्या बोलते थे, हिंद। सिंध नदी के आसपास के इलाके को ये लोग क्या बोलते थे, हिंद बोलते थे। और वहाँ पर रहने वाले, उस इलाके में रहने वाले लोगों को ये हिंदी कहते थे। और इसीलिए जब धीरे धीरे मतलब क्षेत्रफल बढ़ा तो पूरे हिंदुस्तान के लिए हिंद शब्द का यूज़ होने लगा और हिंदुस्तान में रहने वाले लोगों के लिए हिंदी, ठीक है। तो इस तरह जो है ना हिंदी शब्द का जो है ना आप बोल सकते हैं हिंदी की पैदाइश हुई थी, हिंदी शब्द बना था ईरान के लोगों। हिंदी क्या है, फ़ारसी ज़ुबान का एक लफ्ज़ है, ठीक है। और ईरान के लोग इसका नाम दिए थे, ईरान के जितने भी लोग आए थे वो दरियाए सिंध को, सिंध की जो नदी है उसको हिंद बोलते थे, मतलब उसके आसपास के इलाके को हिंद और रहने वाले लोगों को हिंदी। और इसीलिए पूरे हिंदुस्तान के मतलब धीरे धीरे क्षेत्रफल क्षेत्रफल बढ़ा तो पूरे हिंदुस्तान के लिए हिंद का यूज़ होने लगा, ठीक है। और उसके बाद से हिंदी अदब का आगाज़ जो है हुआ था नौ सौ तैंतीस ईस्वी में राजा भोज के समय हुआ था। शुरुआत हुई थी हिंदी अदब की नौ सौ तैंतीस ईस्वी में, उस वक्त राजा भोज का समय था। हिंदी के पहले शायर जो है आचार्य सरहयार हैं, ये याद रखिएगा, ये सारा ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है। हिंदी अदब का जदीद दौर यानी कि हिंदी अदब की मॉडर्न काल, यानी कि अभी के जो अभी जो मॉडर्न हिंदी है, जिस तरह हम लोग बोलते हैं हिंदी, इसकी शुरुआत जो है ना अठारह सौ तीन में हुई थी। पहले हिंदी बहुत ज़्यादा टफ टफ बोला जाता था, फिर अभी के हिंदी की शुरुआत हुई थी जो है ना मॉडर्न हिंदी की शुरुआत अठारह सौ तीन में हुई थी, नसरी अदब, ठीक है। अब देखिए नसरी अदब की भी शुरुआत यानी कि हिंदी में निबंध कहानी वगैरह लिखने की शुरुआत अठारह सौ तीन से ही हो गई थी, ठीक है। और उसके बाद से हिंदी नसर का आगाज़, ठीक है, कर किए थे भारतेंदु हरिश्चंद्र ने, यानी कि हिंदी में लिखने, कहानी, निबंध, दास्तान, मतलब ये सब लिखने का काम जो है ना भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किया था। तो ये हो गया हिंदी अदब के बारे में। अब चलिए मैं आप लोगों को बाकी जितना भी अदब है उसके बारे में थोड़ा थोड़ा जानना है। मेनली जो इम्पोर्टेंट था, ज़्यादा ज़रूरी था जानना, वो उर्दू अदब और हिंदी अदब के बारे में जानना ज़रूरी था, जो कि मैं आप लोग को हर एक चीज़ बता दी। I think आप लोग को समझ में आया होगा। अब चलिए मैं आप लोगों को बाकी थोड़ा थोड़ा समझा देती हूँ। आसामी, उड़िया, कन्नड़, गुजराती और पंजाबी, ये ये सारे अदब के बारे में थोड़ा थोड़ा जानना है, ठीक। तो पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीन शॉट। अब चलिए हम लोग आगे समझते हैं। देखिए अगला जो अदब है वो है पंजाबी अदब। इसके बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे। पंजाबी भाषा कहाँ बोली जाती है? तो पंजाब में बोली जाती है, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। और पंजाबी भाषा जो है वो पैशाची अपभ्रंश से निकली हुई है, ये याद रखिएगा। ये ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछता है। क्वेश्चन पूछता है कि पंजाबी भाषा कौन से अपभ्रंश से निकली हुई है, और ऑप्शन में दिया रहता है पैशाची अपभ्रंश, तो आप लोग को इसी को टिक कर देना है, याद रखिएगा, बस काम खत्म, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ आप लोगों को बता दूँ कि जिस तरह एक बगीचे में अलग-अलग रंग के फूल रहते हैं, ठीक है, अलग-अलग कलर के फूल उस बगीचे में रहने की वजह से उस बगीचे उस बगीचे की खूबसूरती बढ़ जाती है। इन the same way Bharat देश की खूबसूरती अलग-अलग भाषा बोलने वाले लोगों की वजह से और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। भारत देश की खूबसूरती क्यों है? क्योंकि इस भारत देश में अलग-अलग भाषा बोलने वाले लोग रहते हैं, जिसकी वजह से भारत की खूबसूरती और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब देखिए पंजाबी अदब जो है ना वो चार दौर में विभाजित है। चार दौर यानी कि चार काल। यहाँ पर हिंदी में भी चार, देखिए यहाँ पर हिंदी में बताना भूल गई। देखिए हिंदी को भी ना चार दौर में विभाजित किया है। दौर मतलब काल, समय को बांट दिया गया है चार दौर में। इंग्लिश में बोला जाता है एरा। जैसे हिंदी को चार काल में विभाजित किया गया है। पहला है वीरगाथा काल, नहीं तो आदि काल। दूसरा है आप लोगों का भक्ति काल, तीसरा है आ, तीसरा है रेती काल और चौथा है आधुनिक काल। आधुनिक काल अभी के समय में जो हिंदी बोली जाती है ना उसको बोलते हैं आधुनिक काल, ठीक है। तो हिंदी को चार दौर में, चार काल में विभाजित किया गया है। कौन कौन सा याद रखिएगा, भक्ति काल, सॉरी वीरगाथा काल नहीं तो आदि काल, दूसरा है भक्ति काल, तीसरा है रेती काल और चौथा है आधुनिक काल। आधुनिक काल यानी कि अभी के समय में, अभी के काल में जो हम लोग हिंदी बोलते हैं उसको आधुनिक काल कहते हैं। तो इस तरह जो है ना समय को मतलब बांट दिया गया है चार भागों में, ठीक। इसीलिए हिंदी के चार एरा यानी कि चार दौर होते हैं, जिसको मैं आप लोगों को बता दी। उसी तरह पंजाबी में भी, यानी कि पंजाबी भाषा जो है ना इसका भी चार दौर है, ठीक है। पहला तो एक हज़ार से लेकर पंद्रह सौ ईस्वी तक हिंदी बोला गया, तो इसको एक खंड में रख दिया गया, मतलब एक दौर इसको बना दिया गया। फिर उसके बाद से पंद्रह से लेकर अट्ठारह सौ पचास तक पंजाबी भाषा बोला गया, तो इसको एक दौर में रख दिया गया, ठीक है। और उसके बाद से अट्ठारह सौ पचास से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक ये तीसरा दौर है। और उसके बाद से उन्नीस सौ सैंतालीस है जब हम लोग को भारत देश की आज़ादी मिली, ठीक है, तो उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर अब तक के समय को चौथा दौर में रख दिया गया है, ठीक। अभी भी पंजाबी भाषा बोला जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो मतलब उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जो पंजाबी भाषा बोला जाता है उसको चौथा दौर में रख दिया गया है, ठीक है। तो ये है बस और उसके बाद से पंजाबी भाषा का आगाज़ यानी कि शुरुआत किए थे फरीदुद्दीन से, मतलब ऐसा माना जाता है सब, मतलब कुछ लोग गुरु नानक को मानते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पर मतलब सच में पंजाबी मतलब रियलिटी की बात की जाए तो पंजाबी भाषा की शुरुआत जो है वो फरीदुद्दीन से हुई थी, ठीक। भले ही कुछ लोग गुरु नानक देव जी को मानते हैं लेकिन ऐसा नहीं है, फरीदुद्दीन की वजह से, मतलब फरीदुद्दीन जो है ये पंजाबी अदब की शुरुआत किए थे, ठीक है। अब आगे है मराठी अदब। मराठी अदब कहाँ बोली जाती है, मतलब मराठी भाषा कहाँ बोली जाती है, तो महाराष्ट्र में बोली जाती है। और मरा-, मराठी अदब के पहले शायर जो हैं वो मुकुंद रा-, राज है, ये याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है। मराठी अदब के पहले शायर मुकुंद राज, जो कि अठारह सौ ग्यारह सौ अट्ठासी में ये शेर व शायरी लिखना शुरू किए थे मराठी ज़ुबान में, मराठी भाषा में, ठीक है। मराठी भाषा कहाँ बोली जाती है, तो महाराष्ट्र में, ठीक। आगे बढ़िए, एक मिनट, यहाँ पर भी जो है ना मराठी अदब को तीन दौर में बांटा गया है। जिस तरह पंजाबी अदब को चार दौर में विभाजित किया गया था, हिंदी अदब को भी चार दौर में, चार काल में, उसी तरह यहाँ पर मराठी अदब को भी तीन दौर में, तीन काल में विभाजित किया गया है। एक तो बारह से लेकर अठारह सौ ईस्वी तक जो मतलब मराठी भाषा बोली गई उसको पहले दौर में रख दिया गया है, अठारह से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक दूसरे दौर में रख दिया गया है, और आज़ादी के बाद से अब तक के समय में जो मराठी भाषा बोली जाती है उसको तीसरे दौर में रख दिया गया है। बस बात ख़त्म, ये याद रखिएगा, ठीक है। और उसके बाद से पांचवा जो है अदब मलयालम अदब, जो कि मलयालम भाषा कहाँ बोली जाती है, केरल में बोली जाती है, ये याद रखिएगा। हो सकता है कि इस तरह पूछ दे कि मलयालम भाषा कहाँ बोली जाती है, ऑप्शन में दिया रहे केरल, और इनफैक्ट इस तरह पूछा भी जा चुका है, तो ये याद रखिएगा, ठीक। और ये जो मलयालम भाषा जो है ये संस्कृत से निकली हुई है। मलयालम भाषा किससे निकली है, तो संस्कृत भाषा से, ठीक। और उसके बाद से संस्कृत और तमिल का बहुत ही अच्छा रिश्ता है, बॉन्ड है एक तरह से, क्योंकि संस्कृत से ही तमिल निकली है, दोनों का रिश्ता एक मतलब एक दूसरे बहुत ज़्यादा गहरा संबंध है दोनों का, दोनों भाषा का, ठीक है। और मलयालम अदब को भी तीन दौर में यानी कि तीन काल में विभाजित किया गया है। एक तो पहला है अट्ठा आठ सौ से लेकर तेरह सौ ईस्वी तक, उसके बाद से तेरह से लेकर दूसरा दौर जो है वो चला तेरह से लेकर अठारह ईस्वी, अठारह सौ सौ। पहला दौर आठ सौ से लेकर तेरह सौ ईस्वी तक, दूसरा दौर यानी कि दूसरा काल जो है तेरह सौ से लेकर अठारह सौ ईस्वी तक चला, और उसके बाद से तीसरा जो है वो अठारह सौ से लेकर अब तक के समय को जो है ना जो मलयालम भाषा बोली जाती है उसको तीसरा दौर में रख दिया गया है, ठीक है। अभी चल ही रहा है, तीसरा दौर अभी चल रहा है, ठीक है। और उसके बाद से आगे है छठा नंबर पर तेलुगु अदब। तेलुगु भाषा कहाँ बोली जाती है, तो आंध्र प्रदेश में, ये पूछा गया था। तेलुगु भाषा कहाँ बोली जाती है, तो आंध्र प्रदेश में, याद रखिएगा, ठीक है। और तेलुगु भाषा का आगाज़ शुरुआत हुआ था दसवीं सदी में। सदी में आप लोगों को बता चुकी हूँ, सदी शताब्दी किसे कहते हैं, एक से लेकर सौ साल के बीच के समय को एक शताब्दी। उसी तरह यहाँ पर दसवीं शताब्दी लिखा है, यानी कि नौ सौ से लेकर दस सौ साल के बीच के समय को दसवीं सदी कहते हैं, ठीक। तो दसवीं सदी में जो है ना तेलुगु भाषा का आगाज़ यानी कि शुरुआत हुआ था और इसके दस दौर है, दस काल में विभाजित है तेलुगु अदब, ठीक। तो दस दौर का नाम भी दिया है, लेकिन क्या ज़रूरी है, एग्जाम में तो क्वेश्चन पूछता ही नहीं है, तो दस दौर का नाम याद रखना कोई मतलब इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक, क्वेश्चन पूछेगा ही नहीं, आप लोग याद सिर्फ इतना याद रखिएगा तेलुगु अदब को दस दौर में यानी कि दस काल में विभाजित किया गया है, ठीक। अब आगे हैं सातवां नंबर पर कन्नड़ अदब। कन्नड़ भाषा कहाँ बोली जाती है? तो ये तो नॉर्मली बात है कि कर्नाटक में बोली जाती है, ठीक है। ये जो कन्नड़ है, कन्नड़ भाषा, कन्नड़ और संस्कृत का रिश्ता बहुत ही पुराना है। उसके बाद से कन्नड़ के जदीद दौर का आगाज़, यानी कि कन्नड़ के मॉडर्न काल, अभी के समय में, अभी के ज़माने में जो लोग कन्नड़ भाषा बोलते हैं, इसकी शुरुआत, मतलब वो भाषा की शुरुआत जो है ना अट्ठारह सौ ईस्वी में हुई थी। आगे बढ़िए, गुजराती अदब आठ नंबर पर है, गुजरात में बोली जाती है, मतलब गुजराती भाषा कहाँ बोली जाती है? तो गुजरात में बोली जाती है। और उसके बाद से गुजराती भाषा की शुरुआत हुई थी अट्ठारह सौ ग्यारह सौ तैंतीस ईस्वी में, ये याद रखिएगा। और गुजराती भाषा के जदीद दौर यानी कि अभी के ज़माने में, अभी के समय में जो लोग गुजराती भाषा बोलते हैं, इसकी शुरुआत हुई थी अठारह सौ पचास ईस्वी में। दोनों में अंतर समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है आप लोगों के लिए। गुजराती भाषा जब इसकी शुरुआत हुई थी ग्यारह सौ तैंतीस ईस्वी में, तो उस वक्त गुजराती भाषा बहुत ज़्यादा टफ होता था, कठिन, मतलब कठिन शब्दों का यूज़ होता था, बहुत ही टफ डिफ़िकल्ट वर्ड का यूज़ होता था गुजराती भाषा में, ठीक है। ग्यारह सौ तैंतीस में जब गुजराती भाषा बोलने की शुरुआत हुई थी तब। लेकिन जब अभी जो लोग गुजराती भाषा बोलते हैं वो कहाँ उतना ज़्यादा टफ होता है, मतलब आधुनिक अभी मॉडर्न काल जो चल रहा है गुजराती का, जो अभी के लोग गुजराती भाषा बोलते हैं, इसकी शुरुआत हुई थी 1850 में, यानी कि जदीद दौर है, ये मॉडर्न काल है। अभी के ज़माने में, अभी के समय में जो लोग गुजराती भाषा बोलते हैं, इसकी शुरुआत हुई थी 1850 में। अब देखिए, गुजराती भाषा का एक दौर गांधी दौर भी है, ये याद रखिएगा। गांधी दौर बोलिए, गांधी काल बोलिए, गांधी युग बोलिए, फिर गांधी एरा बोलिए, बात एक ही है। गांधी जी की पैदाइश 1869 में हुई थी और गांधी जी आए थे भारत देश में उन्नीस सौ पंद्रह में, ठीक है। उन्नीस सौ पंद्रह से पहले भी आए थे, लेकिन रहने के लिए नहीं आए थे, मतलब आते थे एक दो साल के। लेकिन जब गांधी जी उन्नीस सौ पंद्रह में भारत आए ना, तो ये भारत को आज़ादी दिलाने के लिए आए थे, स्वतंत्रता दिलाने के लिए। और उन्नीस सौ पंद्रह से लेकर उन्नीस सौ चालीस तक लगातार संघर्ष किए थे। नरम दिल, नरम दल के थे गांधी जी, ठीक है। सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, ये सब इन्हीं का आंदोलन किया हुआ है, ठीक है। तो ये गांधी जी उन्नीस सौ पंद्रह से लेकर उन्नीस सौ चालीस साल के बीच के समय को क्या कहते हैं? गांधी दौर या फिर गांधी अहद या फिर गांधी युग, ठीक है। तो गुजराती भाषा का एक दौर है गांधी दौर, कब से कब तक? तो उन्नीस सौ पंद्रह से लेकर उन्नीस सौ चालीस तक। उन्नीस सौ पंद्रह से लेकर उन्नीस सौ चालीस तक गांधी जी जो है ना भारत को आज़ादी दिलाने के लिए संघर्ष किए, आंदोलन वगैरह किए, ठीक। तो उन्नीस सौ पंद्रह से लेकर उन्नीस सौ चालीस साल के बीच के समय को क्या कहते हैं? गांधी अहद या फिर गांधी युग या फिर गांधी दौर आप बोल सकते हैं, ठीक, बात एक ही है। आगे बढ़िए, नाइन नंबर पर है बंगला अदब। बंगला भाषा जो है वो मागधी अपभ्रंश से निकला हुआ है, ये याद रखिएगा। बंगला भाषा मागधी अपभ्रंश, ये ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है, ठीक है। और बांग्ला भाषा बोलने की शुरुआत जो है ना 10वीं सदी में हुई थी। सदी और शताब्दी तो मैं आप लोग को बता दी हूँ, तो आप लोग समझ गए होंगे 10वीं सदी का मतलब क्या, 900 से लेकर 1000 साल के बीच के समय को 10वीं सदी। तो 10वीं सदी में बांग्ला भाषा बोलने की शुरुआत हुई थी। और देखिए 12वीं और 14वीं सदी में आसामी और उड़िया ज़बान अलग हो गई। देखिए पहले बांग्ला में बांग्ला भाषा जो है ना उसमें आसामी और उड़िया भी जुड़ा हुआ था, आसामी और उड़िया भाषा भी बांग्ला भाषा में जुड़ी हुई थी, मिली हुई थी। लेकिन 12वीं सदी में जो है ना ये आसामी भाषा बांग्ला भाषा से अलग हो गई और 14वीं सदी में उड़िया भाषा बांग्ला भाषा से अलग हो गई, ठीक। ये दोनों अलग हो गए लो, उसके बाद से बांग्ला भाषा भी अपना एक अलग हो गया, तीनों तीन जगह बट गए, हो गया बात ख़त्म, ठीक है। अब और तीन अदब के बारे में आप लोग को पढ़ना है, आसामी अदब और कौन कौन सा मैं आप लोग को लिख कर समझाती हूँ, तो यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। अब चलिए अब लास्ट तीन ठो बचा हुआ है, इसको भी कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए 10 नंबर पर है आसामी अदब। आसामी भाषा आप लोग जानते हैं आसाम में बोला जाता है, और आसाम के अलावा नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम में भी आसामी भाषा बोला जाता है। और 11 नंबर पर है उड़िया अदब, जो कि उड़ीसा में बोला जाता है, और उड़िया जो है ना, उड़िया को उत्कली भी कहते हैं, ये याद रखिएगा। और उड़िया जो भाषा है वो मागधी अपभ्रंश से निकली हुई है, ये हो सकता है ऑब्जेक्टिव में पूछ दे, ये मागधी अपभ्रंश और उसके बाद पैशाची अपभ्रंश, ये याद रखिएगा, ठीक। तो उड़ीसा भाषा जो है, सॉरी उड़िया उड़िया भाषा जो है वो मागधी अपभ्रंश से निकली हुई है। और लास्ट है मैथिली अदब। मैथिली अदब जो है ना, अब देखिए यहाँ पर मैथिली भाषा कहाँ कहाँ बोली जाती है। बिहार में मैथिली, मगही और भोजपुरी ये तीनों भाषाएं बोली जाती हैं। मैथिली ज़्यादातर आप लोगों को दरभंगा में देखने को मिलेगा, ज़्यादातर दरभंगा के लोग जो है ना मैथिली बोलते हैं। उसके बाद से मगही, मगही ज़्यादातर आप लोगों को पटना और गया में देखने को मिलेगा। और भोजपुरी, भोजपुरी जो है ज़्यादातर आप लोगों को गोरखपुर में, बनारस में, भोजपुर, ठीक है, और नहीं तो चंपारण वगैरह, मतलब इसके आसपास के इलाके में जो है ना ज़्यादातर आप लोग को भोजपुरी देखने, मतलब भोजपुरी बोलने वाले लोग देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये था आप लोगों का मतलब जो जो इम्पोर्टेंट था वो सारा चीज़ मैं आप लोग को समझा दी। टोटल 12 अदब के बारे में आप लोगों को, बारह ठो अदब मतलब बारह भाषा के बारे में आप लोगों को बता दी, कुछ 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 का डिटेल्स बताई मैं आप लोगों को, ठीक। तो यहाँ पर होता है आप लोगों का चैप्टर 1 जो है रौशनी बुक का Hindustani adab ka tasaur, वो कंप्लीट। कोई भी कंफ्यूजन है इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कीजिए और चारों तरफ शेयर कीजिए, अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।